Assalamu alaikum dear students. Uh, today we'll discuss uh, the topic of modern algebra. Show that the vectors 1 minus 2 minus 3 2 3 minus 1 and 3 2 1 are linearly dependent. अब देखें ये हमारे पास जो है ये टॉपिक है Msc Maths का ModernAlgebra का। इसमें हमने डिस्कस करना है कि जो vectors हैं वो linearly dependent हैं या independent हैं। टॉपिक शुरू करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि जो vectors हैं बेसिकली linearly dependent कब होंगे या independent कब होंगे, सही है। अब अगर हमने किसी भी वेक्टर को सॉल्व किया है तो उसका जो आंसर है या उसका जो सोल्यूशन है या उसकी जो प्रोडक्ट है या उसका जो भी आउटकम आई है वो आ जाती है बिल्कुल ज़ीरो, तो तब हमारे पास जो vectors होंगे वो होंगे linearly dependent. और अगर तो हमारे पास उसका जो सोल्यूशन है या उसकी आउटकम है या उसकी जो भी आउटपुट है वो हमारे पास ज़ीरो के अलावा कोई सा भी नंबर आ जाता है, उसमें मिनिमम कोई एक आधा नंबर भी जो है वो नॉन ज़ीरो हो जाता है, तब हमारे पास जो फंक्शन होगा वो linearly dependent होगा। और अगर हमारे पास सभी के आंसर जो हैं वो ज़ीरो आ जाते हैं, उस केस में हमारा जो ये vectors होंगे वो linearly independent होंगे। ज़ीरो आ जाता है तो independent और नॉन ज़ीरो को एक आधा भी आ जाता है तो हमारे पास ये सारे जो होंगे ये vectors होंगे ये linearly dependent होंगे। चलें जी अब हम स्टार्ट करते हैं। हमारे पास जो है वो तीन किस्म के vectors हैं, नाम दे लेते हैं इनको। सबसे पहले एक को नाम देते हैं x one. X one is equal to one minus two minus three. उसके बाद x two is equal to two three minus one and x three will be equals to three two and one. ठीक है, ये हमारे पास हो गया जी। अब हमने तीन vectors नाम दे लिए इनको x one x two x three. अब कंसीडर करते हैं, let us consider three scalars. अब स्केलर्स और vectors का तो आपको आइडिया होगा, स्केलर्स वो होते हैं जिनको डिस्क्राइब करने के लिए जस्ट हमें जो है वो मैग्नीट्यूड रिक्वायर्ड होती है, और vectors वो होते हैं जिनको डिस्कस आउट करने के लिए या उनको सॉल्व करने के लिए या उनको कुछ भी सॉल्व करने के लिए या उनको डिस्कस करने के लिए हमें जो है वो उनको मैग्नीट्यूड एंड जो है वो डायरेक्शन दोनों की नीड होती है, वो हमारे पास होते हैं vectors. तो let us consider the scalars be. अब हम तीन जो हैं वो स्केलर कंसीडर करते हैं। एक का नाम दे लेते हैं lambda one, lambda two and lambda three. एक हमारे पास एक कंडीशन बनेगी यहाँ पे, lambda one x one plus lambda two x two plus lambda three x three. ये जो कंडीशन होगी ये इक्वल होगी ज़ीरो के होगी।
अब देखें इसमें जो है वो अब हम कर लेते हैं, इनमें वैल्यूज़ को रिप्लेस करते हैं। लैम्डा वन एक्स वन जो है वो हमने फर्स्ट वेक्टर को एक्स वन का नाम दिया था, तो उसकी जगह हम लिख लेते हैं one minus two and minus three, क्योंकि हमारे पास जो एक्स वन है वो इक्वल है one minus two minus three के। सेम इसी तरह से plus lambda two as it is हम रिप्लेस कर देंगे, और जहाँ पे हमारे पास एक्स टू आ रहा है, एक्स टू की जगह हम जो है वो सेकंड जो वेक्टर था वो रिप्लेस कर देंगे two three and minus one, two three and minus one. Same plus lambda three x three की जगह उसकी वैल्यू वो है हमारे पास जी थ्री टू एंड वन, सही है, इक्वल टू ज़ीरो। अब हम इनको जो है वो आ, कुछ फैक्टर्स बनाते हैं, इनसे कुछ इनको सॉल्व करते हैं और कुछ तीन जो हैं वो हम इधर से इक्वेशन बनाने की ट्राई करते हैं। अब ये जो लैम्डा वन है इसको आपने इधर से फर्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई करना है, लैम्डा टू को यहाँ से फर्स्ट नंबर से, लैम्डा थ्री को फर्स्ट नंबर से, मतलब फर्स्ट को फर्स्ट से, फिर इधर से फर्स्ट को फर्स्ट से, फिर इधर फर्स्ट को फर्स्ट से। फिर हमने दूसरी इक्वेशन में क्या करना है, यही इसी लैम्डा वन को माइनस टू से, फिर लैम्डा टू को थ्री से, मतलब हर जो लैम्डा है उनको हर पोजीशन पे मल्टीप्लाई हमने करवाना है। लैम्डा वन वन ज़ार क्या आ जाएगा लैम्डा वन, उसके बाद plus lambda two two ज़ार टू लैम्डा टू और लैम्डा थ्री थ्री ज़ार three lambda three equals to zero, सही है। लैम्डा वन को फर्स्ट से, लैम्डा टू को भी फर्स्ट से, लैम्डा थ्री के। अब फर्स्ट सबसे ऑपरेट हो चुका है, तो अब हम किसको ट्राई करेंगे, सेकंड वाले को। लैम्डा वन ट्राई जो है ऑपरेट करेंगे माइनस टू के साथ। लैम्डा वन को माइनस टू से करेंगे तो ये बन जाएगा minus two lambda one, lambda two को थ्री से करेंगे तो ये बन जाएगा three lambda two, and lambda three two से होगा तो ये हमारे पास बन जाएगा जी three lambda two equals to zero. उसके बाद लास्ट केस में हम जो है वो थर्ड पार्ट रह गया है, सॉरी थर्ड पोजीशन रह गई है, तो लैम्डा वन को माइनस थ्री से करेंगे तो ये हमारे पास बन जाएगा minus three lambda one plus minus minus lambda two one ज़ार lambda two and lambda three one ज़ार lambda three equals to zero. तो ये हमारे पास जो है वो एक कंडीशन बन चुकी है, ये हमारे पास तीन किस्म की इक्वेशन बन गई है। अब हम क्या करते हैं, इन तीनों इक्वेशंस को जो है अब हम जो है वो एक मैट्रिक्स में सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, तो हमारे पास बन जाए। अब इनके जो है हमने जस्ट कोफिशिएंट्स लिखने हैं। ये लैम्डा वन है, इसका स्टार्टिंग नंबर मतलब इसका कोफिशिएंट कुछ भी नहीं, तो इट्स मीन वन होगा, वन टू थ्री, इसका स्टार्टिंग नंबर है minus two three three, lambda one का इधर माइनस थ्री, लैम्डा टू का कुछ भी नहीं तो इट मीन्स यहाँ पे वन होगा, स्टार्ट में माइनस का साइन है तो माइनस वन, यहाँ पे स्टार्ट में कुछ नहीं है तो वन, और साइन जो है प्लस का आप लगाएं या ना लगाएं, ठीक है।
उसके बाद अब हमारे पास जो है वो, हमारे पास जो है वो हमने जो है वो ये तो हमारे पास हो गई जी जी इनके कोफिशिएंट्स। उसके बाद हमने देखना है कि इसमें जो स्केलर्स हैं वो तीन किस्म के थे, एक लैम्डा वन था, एक लैम्डा टू था और दूसरा लैम्डा थ्री था। लैम्डा वन, लैम्डा टू और लैम्डा थ्री, और ये हमारे पास जो सारे सोल्यूशंस आ रहे हैं वो इक्वल आ रहे हैं ज़ीरो के, तो हम लिख लेते हैं ज़ीरो ज़ीरो एंड ज़ीरो। अब ये जो हमारे पास पूरी मैट्रिक्स है इसको हम नाम दे देते हैं ए का, ये जो पूरी मैट्रिक्स है इसको नाम दे देते हैं लैम्डा का, और ये जो पूरी मैट्रिक्स है इसको नाम दे देते हैं हम बी का, ठीक है। तो ये हमारे पास यहाँ तक किसी को डाउट हो तो ये हमारे पास चीज़ बन चुकी है। अब हम जो हैं वो एक ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बनाएंगे कुछ इस फॉर्म में, C is equal to A B, जिसमें हम जो हैं वो ए को और बी को मर्ज करेंगे, ठीक है। तब देखें इसमें हमारे पास जो है वो हमने ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बनानी है कुछ इस तरह से। अब इसमें हमारे पास ए क्या था, one two three, one two three, minus two three three, minus three, minus one and one. फिर इनको जो है हमने साथ इसके जो मर्ज किया हुआ है वो बी का किया है, तो बी की सारी जो वैल्यूज थी वो ज़ीरो ज़ीरो थी, इसलिए हम ज़ीरो ज़ीरो एंड ज़ीरो। तो ये जो है हमने एक ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बना ली है। अब देखें ये हमारे पास एक, तो ये अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स उस वक्त तक नहीं बन सकती जब तक ये जो सारे एलिमेंट्स हैं ये ज़ीरो ना आ जाए। यहाँ भी ज़ीरो हो जाए, यहाँ भी ज़ीरो, यहाँ भी ज़ीरो, यहाँ भी ज़ीरो, तो हम इस मैट्रिक्स को कहाँ बोलेंगे अपर मैट्रिक्स। तो इसको सॉल्व करने के लिए इसे हमने अपर मैट्रिक्स लाजमी बनाना होगा। कैसे बनाएंगे, यहाँ पे भी हमने ज़ीरो बनाना है, यहाँ पे भी ज़ीरो, यहाँ पे भी ज़ीरो और यहाँ पे भी ज़ीरो। तो अब हम इस पर जो है वो रो ऑपरेशन अप्लाई करेंगे। तो रो ऑपरेशन अप्लाई करने के लिए हम सबसे पहले जो है वो इसको जो है हमने क्या बनाना है, ज़ीरो बनाना है। इसको ज़ीरो बनाने के लिए हमने क्या करना है, अब देखें ये हमारे पास है माइनस टू, तो अगर इसको इस रो को, इस पूरी रो को मैं इस रो के साथ सॉल्व करूं तो यहाँ पे मुझे ज़ीरो चाहिए। तो ये ज़ीरो, ये माइनस का टू है, माइनस का टू ज़ीरो कैसे बन सकता है अगर इसमें सेम चीज़ ऐड कर दी जाए विद ऑपोजिट साइन। ये टू नेगेटिव है, अगर इसमें मैं सेम वैल्यू ऐड कर दूं, मतलब ये माइनस में तो इसको सेम चीज़ को कुछ कर दूं प्लस के साइन के साथ, तो ये ज़ीरो हो जाएगी। तो it means यहाँ पे मुझे टू बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे टू बनाने के लिए मैं क्या ऑपरेशन अप्लाई करता हूँ, माइनस, मतलब ये जो मेरी रो टू है, रो टू, क्योंकि रो टू मेरी पहले ही नेगेटिव में है, तो एक नेगेटिव में है तो दूसरी चीज़ मुझे प्लस में लेनी पड़ेगी, ठीक है। आर टू प्लस, तो ये जो रो वन है इसको मैं मल्टीप्लाई करवा दूंगा टू से, ठीक है। तो ये ऑपरेशन अप्लाई होगा। तो ये इस केस में इसकी वजह से मेरा जो है वो ये चीज़ क्या बन जाएगी, ज़ीरो बन जाएगी। हम ये अप्लाई करते हैं, देखें आर टू मेरा क्या था, आर टू मेरे पास है यहाँ पे माइनस टू है, तो अगर मैं आर टू की जगह माइनस टू रिप्लेस करूँ, माइनस टू, उसके बाद plus two R one, R one का जो फर्स्ट नंबर है यहाँ पे वन है, minus two plus two one ज़ा टू, प्लस माइनस माइनस टू में से टू माइनस होगा तो ये ज़ीरो बन जाएगा। इट मीन्स ये तो अब देखें जिसको आपने करना है ना जिसके साथ, मतलब ये जो चीज़ है ये सेम रहनी है, इसने तो वैसे का वैसे ही रहना था वन टू थ्री, इसका तो हमें आइडिया होगा क्योंकि ये हम फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में पढ़ के आ चुके हैं। तो ये जो चीज़ है इसको, ये हमारे पास क्या बन गई है, ज़ीरो बन गई। अब हम इसको सॉल्व करते हैं सेम उसी तरह से, हमें आर टू का नंबर तो वैसे लिखना होगा, आर टू क्या है, थ्री है, उसके बाद प्लस टू आर वन, ठीक है, आर वन इसमें हमारे पास कितना है, टू है, टू टू ज़ार फोर एंड थ्री सेवन, तो यहाँ पे बन गया मेरे पास सेवन। अच्छा, उसके बाद हमारे पास आर टू की जगह क्या आ जाएगा, थ्री, थ्री प्लस उसके बाद है two R one, two as it is आ जाएगा। आर वन मेरे पास जो है वो कितना है, थ्री है, थ्री टू ज़ार सिक्स, सिक्स एंड थ्री नाइन, तो यहाँ पे मेरे पास बन गया नाइन। इसको अभी मैंने सॉल्व नहीं किया तो इसको मैं वैसे का वैसे लिख देता हूँ। अच्छा, अब ये चीज़ हमारे पास बन गई। अब मैंने क्या करना है, अब मुझे इस जगह पे भी ज़ीरो चाहिए। तो ये देखें ये हमारे पास है रो थ्री है और ये रो वन है। अगर मैं इसको इसके साथ सॉल्व कर दूँ तो ये बहुत इजीली हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे थ्री मैं इजीली बना सकता हूँ इस पूरी वैल्यू को थ्री से मल्टीप्लाई करके। इसको वन से करूँगा, थ्री को वन से करूँगा तो इधर थ्री बन जाएगा, तो इसके साथ करूँगा तो वो ये मेरे पास ज़ीरो बन सकता है, ठीक है। तो रो थ्री में मैंने ज़ीरो बनाना है तो मैं लिखूँगा रो थ्री, और मैं देखूँ रो थ्री मेरी पहले नेगेटिव में, तो इधर मुझे प्लस करना पड़ेगा क्योंकि ऑपोजिट साइन कैंसिल आउट होते हैं, सही है। रो थ्री प्लस थ्री और ये जो पूरी रो वन है इसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा थ्री के साथ, ठीक है, और row three plus three R one, तो ये जो चीज़ है ये तो मेरी सेम ही रहेगी, ठीक है, वन टू थ्री, और इसको मैं सेकंड वाली को कुछ कर नहीं रहा तो ये भी सेम है, ज़ीरो सेवन नाइन और ये ज़ीरो ज़ीरो सात एज इट इज़ आ जाएंगे। अब यहाँ पे अब देखें रो थ्री की जगह क्या आ जाएगा, माइनस थ्री, ठीक है, उसके बाद प्लस नेक्स्ट है मेरे पास three R one, three R one, three R one, R one का जो फर्स्ट नंबर है हमारे पास क्या आ रहा है, वन आ रहा है, minus three plus three one ज़ार थ्री, प्लस माइनस माइनस थ्री में से थ्री माइनस होगा तो ये ज़ीरो बन जाएगा, ठीक। अच्छा, उसके बाद हम इसका सेकंड नंबर लेते हैं, तो आर थ्री की जगह मतलब जो हमारे पास नंबर आ जाएगा वो माइनस वन आ जाएगा, माइनस वन plus three R one, इसको लिया तो इसका ये ऑपोजिट वाला नंबर लेना पड़ेगा, ठीक है, थ्री, और आर वन में से मैं कौन सा नंबर पिक करूँगा, टू वाला, थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री टू ज़ार सिक्स, सिक्स प्लस का या माइनस का, तो प्लस माइनस माइनस सिक्स में से वन माइनस होगा तो मैं डायरेक्ट लिख लेता हूँ फाइव हो जाएगा, और ये हमारे पास बन गया थ्री आर वन, ठीक है, थ्री आर वन। अब इस वाले को देखते हैं, आर थ्री की जगह क्या आ जाएगा इधर से one plus three as it is, और इस नंबर को ले रहे हैं तो इधर से ये भी थर्ड नंबर लेना पड़ेगा, थ्री आर वन, रो वन में से भी मुझे थ्री नंबर थर्ड नंबर लेना पड़ेगा, और थर्ड नंबर थ्री ही है, थ्री थ्री ज़ार नाइन, नाइन और वन टेन, ये बन गया टेन, ये भी ज़ीरो बन गया, ये भी ज़ीरो। अब मुझे यहाँ भी ज़ीरो बनाना है, तो यहाँ पे ज़ीरो बनाने के लिए मुझे जो है वो क्या करना पड़ेगा जी, अब यहाँ पे मैं जो है वो क्या करता हूँ, ये मेरी रो थ्री है, ये मेरी रो टू है। अब देखें ये भी ज़ीरो है, ये भी ज़ीरो है, अगर इन दोनों में सॉल्व कर भी दूँ ना तो zero plus zero, zero minus zero, इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इट मीन्स मैं इन दोनों को सॉल्व कर सकता हूँ। लेकिन अगर मैं इस थ्री को इसके साथ सॉल्व करूँगा ना तो यहाँ पे मेरा जो है वो, वो नंबर, ये जो ज़ीरो है ये चला जाएगा। तो इसलिए मैं जो है वो इस रो थ्री को अब रो वन के साथ करने की बजाय रो टू से करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक नॉन ज़ीरो नंबर है। जब मैं इसको इसके साथ करूँगा तो यहाँ भी कोई ना कोई ये ज़ीरो हमें चाहिए, लेकिन ये हट जाएगा। तो हम क्या करते हैं, इसको सेकंड को थर्ड के साथ सॉल्व करते हैं, सही है। तो ये फाइव है, ये सेवन है, ये फाइव और सेवन तो आपस में किसी सूरत में कैंसिल आउट हो नहीं सकते। तो फिर हम क्या करते हैं कि ये जो हमारे पास रो टू है उसको मैं मल्टीप्लाई करता हूँ फाइव से, और रो थ्री जो है मैं उसको मल्टीप्लाई करता हूँ सेवन से, मतलब इनको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करता हूँ। तो मेरा जो फंक्शन बन जाएगा वो कुछ इस, कुछ इस तरह से बन जाएगा, five R two plus seven R three, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं seven R three plus, sorry plus नहीं माइनस लिखूँगा, फाइव आर टू, ठीक है जी। तो ये रहने देते हैं, ये हम अप्लाई करते हैं। देखें ये तो हमारे पास सेम ही रहेगा क्योंकि इसको तो हम ट्राई कर ही नहीं रहे, वन टू थ्री, और ये बन जाएगा ज़ीरो ज़ीरो एंड ज़ीरो। इसको भी हम सेम रहने देंगे क्योंकि इसको हम सॉल्व करेंगे, बट जो ज़ीरो तो हमने इसी केस में बनाना है, तो इसको तो हम कुछ भी नहीं करें, इसको तो हम यहाँ पे ज़ीरो बनाने के लिए जस्ट यूज़ कर रहे हैं, सही। और ये ज़ीरो है, इसको तो चलें करके देख लेते हैं, सेवन। अब देखें आर थ्री की जगह मेरे पास क्या आ जाएगा, ज़ीरो माइनस फाइव, are to की जगह मेरे पास जो आ जाएगा वो भी ज़ीरो आ जाएगा। सेवन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, फाइव ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो में ज़ीरो तो ये ज़ीरो ही रहेगा, सही है, फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पे मेरे पास है seven R three, R three में से मैं नंबर पिक कर रहा हूँ फाइव वाला, सेवन आर थ्री की जगह क्या आ जाएगा फाइव माइनस फाइव, और आर टू की जगह मेरे पास क्या आ जाएगा सेवन, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव माइनस फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तो थर्टी फाइव माइनस थर्टी फाइव ये भी ज़ीरो बन जाएगा, सही हो गया। अच्छा, अब हम इसको करते हैं, सेवन एज इट इज़ आ जाएगा, आर थ्री की जगह मेरे पास क्या आ जाएगा टेन माइनस फाइव, और आर टू की जगह मेरे पास क्या आ जाएगा nine, seven ten ज़ार सेवेंटी माइनस फाइव नाइन ज़ार फोर्टी फाइव, तो सेवेंटी और फोर्टी फाइव हमारे पास कितना बन जाएगा जी, आई थिंक ट्वेंटी फाइव बन जाएगा। ठीक हो गया जी। तो ये चीज़ें हमारे पास बन चुकी हैं। अब हम क्या करते हैं, अब ये फर्दर सॉल्व हो नहीं सकता। अब देखें इस मैट्रिक्स को आप ज़ीरो को इसके साथ सॉल्व करेंगे या ज़ीरो इसके साथ सॉल्व करेंगे या इसके साथ सॉल्व करेंगे, तो ये जो है ये वाला ज़ीरो डिस्टर्ब हो जाएगा, इसकी जगह कोई नॉन ज़ीरो नंबर आ जाएगा, लेकिन हमें ये चाहिए नहीं। इट मीन्स ये फर्दर सॉल्व नहीं हो सकता, तो हम इसको फर्दर सॉल्व कर भी नहीं सकते। अब हम क्या करेंगे, अब यही जो मैट्रिक्स थी इसमें हमने ये जो ऑगमेंटेड मैट्रिक्स को सॉल्व करके बनाए, इसको हम नंबर्स बना लेंगे। तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, यहाँ से ये हमारे पास बन जाएगा lambda one, lambda one plus two lambda two plus three lambda three, ये सारी चीज़ें इक्वल टू ज़ीरो आ जाएंगी। यहाँ पे हमारे पास क्या बन जाएगा, ये फर्स्ट वाला तो वैसे ही ज़ीरो है, तो ये ज़ीरो लैम्डा वन लिखने के बजाय आप कुछ भी ना लिखें, जस्ट आप इसे लिख दें seven lambda two plus nine lambda three equal to zero. और लास्ट में हमारे पास ये भी ज़ीरो है, ये भी ज़ीरो, तो ये यहाँ से बनेगा सिर्फ twenty five lambda three equal to zero. सही है। अब हम हमारे पास तीन इक्वेशन बन गई। अब हम जस्ट ये जो थर्ड इक्वेशन है ना, सबसे इजीली ये सॉल्व हो सकती है, तो हम सबसे पहले इसको सॉल्व करते हैं। ट्वेंटी फाइव लैम्डा थ्री किसके इक्वल आ रहा है, ट्वेंटी फाइव लैम्डा थ्री जो है वो इक्वल सॉरी इक्वल आ रहा है ज़ीरो के। लैम्डा थ्री की हमने वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी साइड पे जाके आ जाएगा डिवाइड, तो ज़ीरो अपॉन ट्वेंटी फाइव हमारे पास बन जाएगा ज़ीरो। मीन्स कि लैम्डा थ्री की वैल्यू क्या आ गई है हमारे पास, ज़ीरो आ गई है। ठीक है, अब हम इसी लैम्डा थ्री की जो वैल्यू है उसको हम सेकंड इक्वेशन में रिप्लेस करते हैं। सेकंड इक्वेशन क्या है, पहले मैं लिख लेता हूँ, seven lambda two plus nine lambda three equal to zero, seven lambda two plus nine lambda three की जगह मैं क्या रिप्लेस कर दूंगा, zero, seven lambda two plus nine zero are zero equal to zero.
और इसमें ज़ीरो ऐड करेंगे कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, तो lambda two will be equals to zero. Okay, now the last thing, अब हम फर्स्ट इक्वेशन का यूज़ करेंगे क्योंकि लैम्डा वन सिर्फ फर्स्ट इक्वेशन में आ रहा है, तो फर्स्ट इक्वेशन यही है, मैं लिख लेता हूँ two lambda sorry lambda one plus lambda one plus two lambda two plus three lambda three equals to zero. Lambda one की वैल्यू हमें चाहिए, लैम्डा टू की वैल्यू क्या निकली है ज़ीरो, लैम्डा थ्री की वैल्यू भी ज़ीरो है, तो lambda one plus two zero ज़ा ज़ीरो, थ्री ज़ीरो ज़ा ज़ीरो इक्वल टू ज़ीरो, तो लैम्डा वन भी ज़ीरो। तो ये जो तीनों हमारे पास स्केलर्स हैं ये ज़ीरो आ गए हैं। तो स्टार्ट में मैंने कहा था कि अगर तीनों आपके जो स्केलर्स हैं वो ज़ीरो ज़ीरो आ जाएं तब आपके पास जो फंक्शन होगा या जो वेक्टर होगा वो आपके पास क्या होगा, linearly independent होगा। इट मीन्स कि आपके पास ये जो vectors हैं ये linearly dependent नहीं हैं, ये linearly independent. ओके, तो यही हमारा लेक्चर था। चलें जी, बस यही था हमारा आज का लेक्चर जो ModernAlgebra पे था। उम्मीद है आपको जो है वो समझ आई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि किसी और टॉपिक की मैं वीडियो बनाऊं आपके लिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपना टॉपिक बता सकते हैं, मैं इंशाल्लाह उस पर वर्क करके आपको बता दूँ। ठीक है, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, जज़ाकल्लाह।